हलो गाईस, स्वागत है आपका सिटोसंजी चैनल पर और आज आप देखने वाले हो 2008 में आई स्वेडिश वेंपायर फिल्म प्लैद दर राइट वन इनका ब्रेकडाउन जिसके डारेक्टर हैं टॉमस अलफरसन ये 2004 में इस सेम नाम की नावल पर बेजड है और मुवी बहुत ज़ादा इंप्रसिव है इतनी के इसका हॉलिवुड में रीमेक भी बन चुका है लेट मीन के नाम से वीडियो के एंड में मैं आपको इंट्रस्टिंग फैक्स तो बताऊंगा ही तो जादेर ना करते हुए चल में रहता है और ये एकदम हकेला है हर टाइम ये बस बदला लेनी की प्रैक्टेस करता रहता है क्योंकि कोई भी इसे अच्छे से ट्रेड नहीं करता एक राज जब वो खयालों में बदला ले रहा था तब ही वो देखता है अपने नए पडोसियों को जिसमें थी सेमेज की लड़की एली और उसका केर टेकर हैकन उन पर जादा ध्यान ना देते हुए अपना चाप को अपने पास रखकर वो अराम से सो गया लेगन हम देखते हैं कि आते ही हैकन अपनी विंडो कवर करने में लग गया ओसकर काफी अच्छा स्टूडेंट है लेगन स्कूल का बुल लेगन तब ही वहां पर आ जाता एक पालतू डाग और उसके पीछे पीछे उसके केटे कर भी वहां पर आ रहे थे इसलिए हैकन जल्दी से बिना खून लेई वहां से भाग गया उदर आसकर बिल्डिंग से बाहर आकर अपने बदले की प्रैक्टिस कर रहा था एक पेड़ पर तब यचानक उसकी नई पडोसन एले भी नीचे आकर उसे देखने लगी और आते उसने साफसा बता दिया कि मैं तुमारी फ्रेंड नहीं बन सकती जब क्या आसकर ने पूछा भी नहीं यह कहकर वो चुक्चा वहां से चल दी और हैरानी की बात यह है कि एली को सरदी न लेगिन आसकर को कोई डर नहीं है बलके वो तो ऐसी खबरों की कटिंग्स रखता है अपनी स्क्रैप बुक में क्योंकि वो मर्डर्स में काफे इंट्रस्टेड है मीनवाइल उसका किलर पडोसी बैटा था एक रेस्ट्रॉम में और वहां भी लोग उसी मर्डर के बारे में कहता है कि तुम्हारे अंदर से स्मेल आ रही है क्या तुम्हें सर्दी नहीं लग रही वो कहते हैं अपना रूबिक्स क्यूब उसे दे कर वो अंदर चला जाता है और उसके जाती हम देखते हैं कि एली को काफी तेज भूख लग रही थी इदर लैकी और जोकी एक दूसरे के लिए खून जमा कर रहा था दो दिन से वो खून नहीं लाया इसलिए मजबूरी में एली को अपने पडोसी कोई मारना पड़ा जिससे वो बिलकुल भी खुश नहीं है लेकिन अगर ये ना उमारती तो खुदी भोग से मर जाती अब आप जान गए हो के एली को सरदी क्यों जुने लगती और ये यहां पर शिफ्ट क्यों हुए क्योंकि यह जादा देर तक एक ही जगा पर नहीं रह सकते इससे आसपास वालों को शक हो जाता है अब इंपॉर्टन बारत यह है कि इतनी भूक लगने के बावजूद भी इसने आउसकर को नहीं मारा यानि कि अच्छ भी पूरी तरह सॉल्ड लेगिन अलिवान नहीं थी क्योंकि वो दिन में भाण नहीं आ सकती रात को पहले से ओसकर का वेट कर रही थी और इस बार वो अच्छी तरह नहादो के आई थी ताकि उसमें से स्मेल ना आए यहां फाइनली दोनों को एक दूसरे के नाम पता चले औसकर की एज 12 साल है बट एली को उसकी एज नहीं पता क्योंकि वो है एक वैंपायर ना चाने कितने साल उसे ये प्रिफिव पर मुझूद है फिर भी वो अपनी एज बता रही थी 12 साल अगले दिन चुट्टे के बाद भी ऑसकर स्कूल में रुका हुआ था क्योंकि वो मौर्स कोर्ड की लिस्ट बना रहा था जिसे खतम करके वो घर के लिए निकल गया लेगिन कौनी ने अपनी गैंग के साथ मिलकर उसे पकड़ लिया अंड्रियास उसे मारना शुरू करता है लेगिन ये इस गैंग में सबसे सौफ्ट है आसकर तो रोया नहीं उल्टा वो खुदी रोने लगा तो बारी आती है मार्टिन की उसने आसकर के चहरे पर कट मार दिया जिससे दर तो हो रहा होगा लेगिन आसकर कोई रेक्शन नहीं देता और यहीं देखकर वो सब भाग गए आसकर को ये बात अपनी माम को बता देनी चाहिए थी लेकिन वो कहता है कि मैं गिर गया एक रोक पर वो ऐसा दिखा रहा है जैसे कि कुछ हुआ ही नहीं जबकि इससे साथा परिशान तो इसे मारने वाली हो गए इससे बता चलता है कि किस हद तक इसने बुलिंग को एकसेप्ट कर लिया रात में वो एली को मोस कोड़ वाली लिस्ट देता है ताकि एली सीखे और ये दोनों दिवारों पर टैप करके बात कर सके क्योंकि इनके रूम साथ है औसकर के चहरे पर लगा घाव देखकर एली पूसती है तो औसकर उसे सब कुछ बता देता है और बदले में वो कहते है कि अगली बार बिना डरे उनका सामना करना बाकी मैं संभाल लूगी ये सुनकर आसकर सैम गया था क्योंकि इस बारे में बात करना उसे अच्छा नहीं लगता क्योंकि उसके मुताबिक तो इसका कोई हल है यह नहीं एलि कहते है कि अगली बार उसे जोर से मारना तब आशकर कहता है कि वो तीन है यह सुनकर वो कहते है कि फिर और जोर से मारना तबी वो रुकेंगे बाग़्ि फिर ये तो है ही इन दोनों की ये दोस्ती देखकर हैकand चिंतित था लेकिन वो तो बस एक गुलाम है बाद में वो दुनों अपना मोर्स कोड़ प्रैक्टेस करते हैं और कुछ इस तरह अब ये भी ना मिले भी बात कर पाएंगे अली की बात मानते हुए औसकर ने अपने पीटी टीचर से कहकर वेट लिफ्टिंग में हिस्सा ले लिया ताकि ये स्ट्रॉंग बन कर कौनी कैंग का सामना कर पाए इस रात वा एली को ट्रीट दे रहा था जिसे वो लेना नहीं चाती क्योंकि वो एक वैमपायर है बलड के अलावा और कुछ उसके लिए जहर है लेगिन आसकर को बुरा ना लगे इसलिए उसने थोड़ा खा लिया और तब यूसे उल्टी हो गई या एक बिल्ली उससे काफी चिड रही थी क्योंकि जानवर वैमपायर्स को पसंद नहीं करते और बिल्लियां तो मुका मिलते ही काम भी कर देती हैं तब वो पूचते है कि अगर मैं लड़की ना हुई क्या तुम फिर भी मुझे पसंद करोगे इसके कहने का मतलब तो यह है कि यह वैमपायर है इसलिए आसकर नहीं समझा लेगिन इसका एक डीप मिनिंग है जो मैं आपको एंड में बताऊंगा औसकर ने उसे बाई बोल दिया क्योंकि इस सफते यह जा रहा है अपने डैड के घर और जल्दी यह वापस सा जाएगा वो अपने डैड के घर पहुंच गया और धर एली की भूग जाग गई उसने हैकन को हिंट दे दिया इसलिए वो पहुंच गया बास्केट बॉल कोर्ट में सबके जाते ही उसने एक लड़के को बंदी बना लिया लेकिन उसके दोस बाहरी उसका वेट कर रहे थे अचानक लाइट चली गई और होशात ही वो चिला दिया यानि कि आज भी इसे खून नहीं मिलने वाला लेकिन बड़ी प्राबलम ये है कि ये फश चुका उसके दोस्तों के अंदर आते ही वो अपने चैरे पर एसेड फेग लेता है तो कि उसके पहचान ना हो पाए औसकर पुरी मेहनत कर रहा था लेकिन भूलिंग अब भी जारी थी इदर एली खून का इंतसार कर रही थी तब ही रेडियो पर चल रही नियुसके जरिये उसे पता चल गया कि हैकन पहुंच गया हॉस्पिटल में वहाँ पहुंच कर उसके बारे में पता करके एली बाहर से चड़के सीधा उसके रूम तक पहुंच जाती है और पहले वो उससे पूचती है कि क्या मैं अंदर आ सकती हूँ क्योंगि मित के अनुसार वैंपायर्स बिना बुलाए अंदर नहीं आ सकते एली को भूक लगी थी इसलिए हैकन अपने आप कोई अफर कर देता है और वो उसका सारा खून पी जाती है और आखिर में वो गिर जाता है नीचे इससे लगेगा एक एक एकसिडेंट अपने आखरी सांस उसने नीचे ली वहां से निकल कर वो पहुँच गई सिदा उसकर के रूम तक वा भी वो परमीशन ले रही थी तब उसने भी विंडो उपन करके उसे अंदर ले लिया एली सारे कपड़े उतार कर उसके साल लेटी थी क्योंकि कपड़ों पर खून लगावा था औसकर उससे पूसता है कि क्या तुम मेरी गर्फरेंड बनोगी जब ये गर्ड है नहीं तो बनेगी कैसे एली ने खुदी क्या दिया कि मैं कोई गर्ड नहीं हूँ जैसा चल रहा है वैसे ही चलने दो लेकिन आसकर खुश नहीं था इसलिए उसका दिल रखने के लिए वो मान गई या वो उसके साथ हाओ मेनी फिंगर्स वाला गेम भी खेल रही थी सुबा जब आसकर के या खुलती है तब एली गाइब थी वो एक नोट छोड़ कर गई थी जिस पे लिखा था या तो मैं यहां से जाकर जिंदा रह सकती हूँ या फरी यहां रुक कर मर सकती हूँ क्योंकि सूरज उसे जला देता इसलिए वो चली गई आज इनका पीटे टीचर सभी को स्किंग करने ले आया पर वहां भी कौनी गैंग उससे पंगाले ने पहुच गई लेगिन फर्क यह है कि इस बार ये फाइट बैक करेगा उसके पास एक स्टेक थी और उसने सीधा ही बोल दिया कि अगर तुम कुछ करोगे तो मैं तुमें मारूंगा कौनी को लग रहा था कि यह मजाक है वो उसे छेड़ देता है और छेड़ते या उसकर ने सीधा उसके कान पर एक शाट चिपका दिया यहां एकी मिनिट में उसकी सारी दादा गिरी निकल गई वो बच्चों की तरह चिलाने लगा और दर दो बच्चे कारे करम में लगे थे तो भी उन्हें लाज मिल जाते है जौकी की उसे बर्व समेती बहार निकालना पड़ा और अब उसकी मात एक संसनी खेस कबर बन गई पर जहां वो से अपनी बहादुरी के किस्से सुना रहा था जिने सुनकर एली काफी खुश हुई उसने अपना हाथ कार दिया ताकि ये बलड बॉन में बन जाएं और लगता है कि एक बॉलिवुड का फैन है अब एली ठैरी एक वेंपायर खून गिरता देख वो खुद को कंट्रोल नई कर पाती और सिधा तूट परती है खून पर वो से भागने को कहती है लेकिन वो नई जाता इसलिए वो खुदी भाग कर एक पेड़ पर चड़कर बैठ गई नया शिकार ढूनने के लिए क्योंकि जो आग लगी है इसे शान तो करना होगा इधर उस लाश के म उसे मना ने लैकी भी पीछे चल दिया लेकिन तब तक उसे जपड़ चुकी थी एली इससे पहले कि वो सारा खून पी पाती लैकी उसे भगा देता है और कुछ तरह वर्जीनिया की जान तो बच गई लेकिन मुश्क के लिए जादा बढ़ेंगी क्योंकि अब ये भी बने के पास निकल लिया इधर पूरे दिन बेचैन रहने के बार रात को वर्जीनिया खून की तलाश में मारी मारी फिर रही थी लेकिसे मिलने वो पहुँच जाते है गौस्टा के घर जो के कैट लवर है और इसके पास धेर सारी बिलिया मौजूद है उसके अंदर आते ही बिल और यह हमने पहली बार इस फिल्म में वैंपायर वर्ट सुना एली कहते हैं फिर वो पूसता है कि क्या तुम डैड हो जोके वो नई है क्योंकि वो है अंडैड बस यह आउसकर के लिए बहुत था उसे लग रहा था कि एली गरीब है लेगिन वो से अपनी कलेक्शन दिखात लेगिन ऑसकर चोरी के पैसे मेंटर से नई था इसलिए वो थोड़ा निराश होकर चला गया अगले दिन हॉस्पिटल में बिना खून वर्जीनिया तडप रही थी वो लैकी को कहती है कि उस लड़की को ठूंडो और से मार दो इस तडप से बहतर उसे मात लग रही थी इस कि आप में से भी कई लोग सोच रहे होंगे और यही दिखाने के लिए वो बिना परमीशन अंदर आ जाती है और अंदर आते ही उसके हर एक बाड़ी पार्ट से ए खुल निकलना स्टार्ट हो गया क्योंकि अब ये मरेगी यह देखकर आसकर ने हाँ बोल दिया और वो बच गई यह उनकी प्यार भरी बाचे जारी थी और सी बीच हम एली का एक्चल रोब देख पाते हैं जिससे हमें पता चलता है कि अंदर से वो बहुत ज़्यादा बूड़ी है फिर भी वो आसकर को चाती है इस सब के बाद एली नहाद होकर तयार हो रही थी तो आसकर उसे चु बूलती है एली के रूम में और उसके सामने ही एली का नोड़ था कि मैं बात रूम में हूँ मुझे मच जगाना हम रात में हंग आउट करेंगे और मैं तुम्हें काफी पसंद करती हूँ बात रूम में वो सो रही होगी बाट टब में क्योंगी कॉफिन तो यहाँ पर गई वो खुदी उसका सारा खुन पी जाती है और अब उसका लगाव और पिसादा बढ़ गया ऑसकर से क्योंगी आउसकर ने इसकी जान बचाई लेगिन अभी और यहाँ नहीं रुख सकती इसे जाना होगा ऑसकर को पहली बार किस करके वो बाई बोल देती है क्योंकि यह अगले दिन उसके जाने के बाद ऑसकर काफी दोगी था तब यूसे फोन आता है उसके क्लास मेड मार्टिन का जो कि उसे आजरा स्विंग क्लास के लिए बुला रहा था और यह सब प्लैन है कॉनी का ऑसकर अराम से सेंटर पहुंच कर स्विंग कर रहा था तब यू कॉनी उसे डुबा दिया और वो सच में उसे मार रहा था जो कि कॉनी गैंग को भी अस्पेक नहीं था यह देखकर कॉनी की भी हवा निकल गई क्योंकि उसका भाई उससे भी बड़ा साइको है सब भी उसे मना कर रहे थे लेकिन वो ने चुप करा देता है और अंदर आसकर का दम एली है बाक्स में और ये दोनों कहीं दूर जा रहे हैं क्योंकि ये दोनों ही एक दूसरे के बिना नहीं रह सकते जाते जाते भी दोनों मोर्स कोड के जर ये बाते करते जा रहे थे क्योंकि एली तो रात में ही भार आएगी इसे के साथ ये मूवी एंड हो जाती है तो मू मुवी को बहुत साथा पसंद क्या जाता है लेगन इसे समझ पाना थोड़ा मुश्किल है इस वीडियो से आपको सब कुछ क्लियर हो गया होगा लेगन एक मेन बात जो इंपॉर्टेंट है और पूरी स्टोरी पलट कर रख देगी वह है कि यह लड़की नहीं बलके एक सुधार हो सकता है उन्हें सुधार हो ना कि अच्छी मुविस को 2008 में यह मुवी आई थी और से बहुत ज़्या प्रेज मिल रही थी अवार्स के साथ और अगले साल इसका रिमेक बनने लगा तो डिरेक्टर को तो बुरा लग नहीं था टॉमस को रिमेक डिरेक्ट करने का उसकी वीडियो कभी बाद में आएगी उसका वेट करना तो बात करता हैं इंटरस्टिंग फैट्स के बारे में इसका बज़र था 4.5 मिलियन डॉलर्स और सने कमाई थे 11.2 मिलियन डॉलर्स इसे अंगिन अता वार्स में नॉमिनेट किया गया था जिन में से पिचत तर इसन में टॉप किया बैट सीन में आली आसकर के साथ हाउ मैनी फिंगर्स वाला गेम खेलती है जो कि उसके करेक्टर के हिसाब से फिर नहीं बैठता लेकिन एक डिलेटेड सीन था जो कि इस सीन को बिल्ड करता उसमें आसकर एली के साथ एक गेम खेलता और एली को खेल समझ ना फिर भी वो सई नंबर गैस कर लेती ये फिल्म बेस्टे ब्लैक बर्ग में लेकिन फोटोग्राफी शूट हुई थी लूलिया स्वेडन में ताके बर्फ और कोल्ड वैदर अच्छे से दिख सके फिल्म में वेम्पाइर वर्ड सिर्फ एक ही बारी यूज हुआ जो बोला पी सकती थी ओसकर के पूछने के बाद भी एली ने अपनी एज नहीं बताई ऐसा माना जाता है कि एली की एज होगी 300 साल के आसपास नौवल और फिल्म के राइटर जॉन एविड और डिरेक्टर टॉमस एलफरसन इन दोनों को ही वैमपाइर पसंद नहीं और ना ही दोनों ना हो इससे वो ये तो बताई रही थी कि वो एक वैमपाइर है लेगिन असल में नावल में एली एक लड़का था जिसे वैमपाइर बनाते टाइम कैस्टरेट कर दिया था यानि कि उसके जैनिटल सकार दिये थे और इसका रेफरेंस भी एक सीन में मिलता है जब आसकर शु अगर आपको ये वीडियो पसंद आई और कुछ जानने को मिला तो इसे एक लाएक ज़रू करना वो बहुत ज़रूरी है मोटिवेशन के लिए और साथ या आप कमेंट करके बताओ कि आपको मुवी कैसी लगी और कितना कुछ आप जान पाए वैमपाइर मित के बारे में अ आगे नोडिफिकेशन आपको दूर कहीं ले जाए और जदा कनेक्टिव रहने के लिए आपको इस्टाग्राम पर फालो कर सकते हो वह आपको बहुत कुछ जाने के लिए मिल जाएगा और साथ ही बाकी जगाओ पर भी जिनके लिंक्स आपको नीचे मिल जाएंगे तो मैं म